हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का parcham classes में। आज की क्लास में हम एक नई और इम्पोर्टेंट स्कीम कर रहे हैं जिसका नाम है Production Linked Incentive scheme. आपको नाम से ही पता लग रहा है प्रोडक्शन से इंसेंटिव्स जुड़े हुए हैं। आप जितना प्रोड्यूस करोगे उस हिसाब से इंसेंटिव्स मिलेंगे। ये भारत की डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को इंक्रीज करने के लिए ये स्कीम भारत सरकार ने चलाई है। ठीक है, ये जो पूरी प्लेलिस्ट तैयार की जा रही है, this is 22nd scheme for you guys. ये जो पूरी प्लेलिस्ट है ये UPSC, SSC, NABARD, RBI grade B, banking के एग्जामिनेशन हर किसी के लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाली है। जैसा आपको पता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, बजट के अंदर जितनी भी स्कीम्स हैं उन सभी स्कीम्स को हम वन बाय वन कवर कर रहे हैं और साथ में इसके अलावा भी जो स्कीम्स है उसको भी हम कवर कर रहे हैं। आगे बढ़ूं उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दूं। parcham classes ऐप पर जनरल अवेयरनेस का टारगेटेड 2024 का बैच आ चुका है। आप लोग इनरोल कर सकते हो। इसके अंदर कंप्लीट जनरल अवेयरनेस आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेगा। Polity, history, economy, static GK, सब कुछ, previous year question paper, mock test, ये सब कुछ आपको साथ में मिलेगा। पीडीएफ्स को आप डाउनलोड कर सकेंगे और उनको अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग पढ़ सकेंगे। ठीक है, इस स्कीम को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले है कि ये स्कीम जो है ये है क्या, जो ये Production Linked Incentive scheme है ये है क्या। देखो, ये आत्मनिर्भर भारत कैंपेन के अंडर चलने वाली एक स्कीम है। भारत को सेल्फ रिलायंट बनाना है, भारत को आत्मनिर्भर बनाना है, उसी के लिए ये स्कीम भी आई है कि हम सामान के लिए, प्रोडक्ट्स के लिए दूसरे देशों पे डिपेंडेंट ना रहे और भारत के अंदर ज्यादा से ज्यादा सामान बनाए। जितना ज्यादा सामान इंडिया खुद, यानी मतलब भारत जो है खुद इंडिजिनसली उसको डेवलप करेगा, उतनी ज्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज भी इंडिया के अंदर ग्रो होगी। ठीक है, तो यहाँ पे यही है कि जो PLI scheme है उसको मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंडर आत्मनिर्भर भारत कैंपेन के साथ इसको शुरू किया था। ठीक है, इसमें भारत क्या चाहता है कि हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी जो है वो इंक्रीज हो, मतलब हम अपने देश के अंदर जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो कैपेसिटी अपनी इंक्रीज हो और जॉब क्रिएशन ज्यादा से ज्यादा बढ़े। शुरुआत में जब ये स्कीम आई थी तो केवल 3 सेक्टर्स के अंदर आई थी। कौन कौन से थे वो 3 सेक्टर? इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग, यानी बिजली के जो कंपोनेंट्स होते हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, मोबाइल और मोबाइल एक्सेसरीज मैन्युफैक्चरिंग के लिए और मेडिकल डिवाइसेस के लिए। इन 3 सेक्टर्स के अंदर इनिशियली ये आई थी, बाद में धीरे धीरे ये 13 और सेक्टर्स के अंदर आ जाती है। इसको जो लॉन्च किया था पहली बार अप्रैल 2020 में लॉन्च किया था, लेकिन अक्टूबर 2022 में 13 और सेक्टर्स के अंदर इसको लॉन्च कर दिया था, क्योंकि काफी सक्सेसफुली ये ग्रो कर रही थी।
अब इस पूरी स्कीम को कंट्रोल कौन सी मिनिस्ट्री करती है और इसकी इंप्लीमेंटिंग बॉडी कौन सी है? जो Production Linked Incentive scheme है, this is implemented by concern ministry. जैसे टेक्सटाइल का अगर डिपार्टमेंट है तो उसके मैन्युफैक्चर को टेक्सटाइल मिनिस्ट्री देखेगा, ठीक है। मेडिकल डिवाइसेस का है तो उसको मेडिकल वाले देखेंगे। तो इस तरीके से जो कंसर्न मिनिस्ट्री है वो ही इससे डील करती है, वो ही इस पूरी स्कीम को इंप्लीमेंट कराते हैं, कोई एक मिनिस्ट्री इसके लिए नहीं है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? देखो, इसका ऑब्जेक्टिव है एक तो भारत के अंदर डोमेस्टिक यूनिट्स का मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बढ़े। और क्या क्या फॉलोइंग ऑब्जेक्टिव्स हैं? 60 लाख न्यू जॉब अपॉर्चुनिटीज हमको ग्रो करनी है, इंडिया का एक्सपोर्ट हमको इंक्रीज करना है। भारत आज भी इंपोर्ट ज्यादा करता है, एक्सपोर्ट कम करता है। तो आज भी भारत सरकार यही चाहता है कि अपना एक्सपोर्ट ज्यादा से ज्यादा हो। भारत इंडिया के एक्सपोर्ट को इंक्रीज करना चाहता है और इंपोर्ट बिल को हम लोअर करना चाहते हैं। इंपोर्ट बिल को लोअर करने का मतलब क्या है? जब हम दूसरे देश से कोई सामान 100 रुपए का मंगवा रहे हैं तो वो हमको 120 का पड़ता है। उसकी वजह क्या है? 20 रुपीज हमसे इंपोर्ट ड्यूटी ले ली जाती है। इसके लिए अपने को नुकसान होता है, भारत में महंगाई हो जाती है। अब 120 का लाके कोई भी दुकानदार 150 का बेचेगा उस सामान को, तो जो 100 रुपए का सामान था वो 150 का बिक रहा है और भारत को नुकसान हो रहा है। तो इस इंपोर्ट बिल को कम करने के लिए भी हम इसको भारत में ही बनवा रहे हैं। इससे भारत की इकोनॉमी स्केल्स जो है वो इंक्रीज होंगे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो अट्रैक्ट होगा। इंडिया के अंदर जब प्रोजेक्ट्स लगेंगे तो दूसरे देश के लोगों को भी भारत की मार्केट में अपॉर्चुनिटी दिखेगी और एफडीआई भारत के अंदर आएगा। ठीक है, 30 लाख अगले 5 साल में 30 लाख एडिशनल प्रोडक्शन को हमें इंक्रीज करना है और कुछ ऑफ फार्म एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज को भी जनरेट करना है। अब कौन कौन से सेक्टर्स के अंदर ये था, कुछ सेक्टर्स को हम डिटेल में पढ़ रहे हैं। देखिए, टोटल 14 मेजर सेक्टर आज के दिन इसके अंदर है। ठीक है, 1.97 लाख करोड़ के इंसेंटिव्स इंडिया को मिल चुके हैं। ऑटो सेक्टर के अंदर क्या था? ऑटो सेक्टर के अंदर यानी गाड़ी वाड़ी जो व्हीकल है उस सेक्टर के अंदर यूनियन गवर्नमेंट ने ये अनाउंस कर दिया था कि ऑटोमोबाइल और ऑटो कंपोनेंट के अंदर भी हम इस स्कीम को मार्च 2022 से लॉन्च कर रहे हैं। मतलब एक नया सेक्टर ऐड हुआ था। इसके अंदर आउटले कितना दिया था भारत सरकार ने? 25,938 करोड़ का आउटले ऑटोमोबाइल्स के लिए भारत सरकार ने दिया था कि हम आपको इतना इंसेंटिव्स देंगे अगर आप 18% हमारी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट कर देते हो। अगर इससे ज्यादा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग बूस्ट होगा तो इससे ज्यादा पैसा आपको मिलेगा। ठीक है, अगले 5 साल के अंदर भारत के अंदर जो 2022-23 से शुरू करके आने वाले 2028 तक जो ये टारगेट है ये अपने को अचीव करना है 18% का। 95 एप्लीकेंट्स ने इसके अंदर रजिस्टर कर दिया है।
इससे क्या होगा, दूसरे देशों का इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है। टेक्सटाइल सेक्टर में भारत सरकार क्या कह रहा है, दिसंबर 2021 में टेक्सटाइल इंडस्ट्री को इसके अंदर इंक्लूड कर दिया था। इसमें क्या करना है, भारत की manufacturing capabilities man made fibre में, मैन मेड फाइबर अपैरल में और टेक्निकल टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स में ग्लोबली इंक्रीज करनी है, यानी अपने को एक्सपोर्ट इंक्रीज करना है। ठीक है, अगर हम अपने टारगेट्स को अचीव करते हैं तो भारत सरकार 10,683 करोड़ के इंसेंटिव्स टेक्सटाइल सेक्टर को देने को तैयार है। ये जो है 22-23 से 23-24 के बीच में इंप्लीमेंट हुआ है टेक्सटाइल स्कीम के अंदर, और 2026 से 2030 तक इंसेंटिव्स को क्लेम किया जा सकता है। ठीक है, और आपको जो परफॉर्मेंस है वो दिखानी पड़ेगी 2025 से 29 की कि हमने आपके टारगेट पूरे किए हैं, तो 26 से 30 तक आप हमारे इन 4 सालों में इंसेंटिव्स जो है वो हमारे सेक्टर को दीजिए। फूड प्रोसेसिंग में क्या है, ये भी मार्च 2021 में production linked incentive scheme March 2021 में फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के अंदर आया। भारत सरकार ने कहा है कि अपने टारगेट पूरा करने पे हम आपको 10,900 करोड़ का इंसेंटिव देंगे। ठीक है, आपको एक्सपेंशन करना है, ग्लोबल ब्रांडिंग की कैपेसिटी को बढ़ाना है जिससे भारत के सामान को ग्लोबली रिकॉग्निशन मिले, फार्मर की इनकम बढ़ेगी, इससे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी, fair market prices farm products के ऑल ओवर वर्ल्ड जो है वो मिलेंगे। 6 साल का समय इसमें दिया है 2021 से 2026 तक का, 2027 तक का, ठीक है, जिसमें ये पूरी स्कीम इंप्लीमेंट होके आपको इंसेंटिव्स भी मिलेंगे। अब इसका जो एक्सपेंशन है 14 न्यू सेक्टर्स के अंदर और इसका एक्सपेंशन हुआ है। कौन कौन से वो सेक्टर्स हैं उनको देखो, टेलीकम्युनिकेशन है, व्हाइट गुड्स है, फूड प्रोसेसिंग है, drugs and pharmaceutical, medical devices, textile, chemicals, ठीक है। और कौन कौन से सेक्टर्स हैं, upsc पूछ लेता है कभी कभी इस तरीके से, इनमें से कौन Production Linked Incentive scheme का हिस्सा नहीं है या है। Electronics, automobile, battery, solar cell and modules, high efficiency solar modules, speciality steel और एडवांस केमिस्ट्री सेल। तो इस तरीके से ये 14 प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जिनके अंदर Production Linked Incentive schemes आ रही है। गवर्नमेंट जो है किन किन गोल्स के साथ इनको एक्सपेंड कर रही है, इस स्कीम को एक्सपेंड कर रही है। एक तो अपने को एक्सपोर्ट इनहेंस करना है, अपने को सप्लाई चेन को ग्लोबली इंटीग्रेट करना है, पूरे विश्व के साथ हमको मिलके चलना है। इससे क्या होगा, भारत का जो हमने कसम खाई है कि 2025 तक हम $1 ट्रिलियन की अपनी जीडीपी कर देंगे, इकोनॉमी एक्सपैंड कर देंगे, वो भी पूरा करने में अपने को मदद मिलेगी। ठीक है, Indian automotive industry more competitive, इससे अपना जो इंडस्ट्री है वो बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटिव बनेगा और ग्लोबली हमारे ऑटोमोटिव सेक्टर को और ज्यादा पहचान मिलेगी। ठीक है, मैन मेड फाइबर्स ज्यादा होंगे, जैसे टेक्निकल टेक्सटाइल ज्यादा ग्रो होगा, स्ट्रेंथ बढ़ेगी अपनी, और भारत जो है भारत जो है कि पूरे स्टील का, भारत स्टील का पूरी दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। हो सकता है हम पहले नंबर पे भी आ जाएं, अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। जरूरत क्या थी इसकी? भारत के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को स्ट्रेंथन करने के लिए, ठीक है, भारत के सेक्टर्स को ज्यादा कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए, भारत के इंपोर्ट बर्डन को कम करना था अपने को, हमें कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट जनरेट करना था, इंडिया का मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत कैंपेन को बूस्ट करने के लिए अपन ने स्कीम चलाई है, ठीक है। और अब इसको एट अ ग्लांस देखते हैं। मार्च 2020 में ये स्कीम लॉन्च हुई है। This is launched by government of India. Implement जो भी जिससे जुड़ा हुआ है वही कंसर्न्ड मिनिस्ट्री उसको इंप्लीमेंट करेगी। 14 की सेक्टर कौन से हैं? Electronic devices and IT component, medical devices, फिर pharmaceuticals, chemicals, aviation, white goods, metal and mining, textile, automobile, auto components, renewable energy, उसके बाद सोलर मॉड्यूल्स और फूड प्रोसेसिंग। ये 14 इंडस्ट्री के अंदर ये स्कीम है। और अभी आज का क्वेश्चन जो आप लोगों को बताना है वो क्या है? Consider the following statements with regard to PLIS यानी production linked incentive scheme. It is a part of national policy on export promotion in India. क्या ये इस पॉलिसी का हिस्सा है? क्या ये इस पॉलिसी का हिस्सा है? दूसरी स्टेटमेंट कहता है ये हमको डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए और इलेक्ट्रॉनिक्स वैल्यू चेन के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए हमने ये स्कीम चलाई है। आपको बताना है इनमें से कौन करेक्ट है, one only, two only, both या नन। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये स्कीम अच्छी लगी और आपको ये समझ आ गई है, ठीक है, आपका डाटा आप कवर कर रहे हो। मिलते हैं एक अच्छी सी स्कीम के साथ नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, take care, bye bye.